नमस्कार और एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस O-Level की Python की सिरीज में जिसमें अभी हम देख रहे हैं अपना NumPy का चैप्टर और इस चैप्टर में ये हमारा दूसरा लेक्षर होने वाला है तो शुरुआत करते हैं इस लेक्षर की टाइम को न वेश्ट करते तो अगर बात करें array की array क्या होता है तो सबसे important चीज जो यहां पर समझनी है कि array एक ऐसी चीज है जिसमें कई सारे data store करा सकते हैं मगर एक condition के साथ और वो condition क्या है कि मान लिजे यहां पर तीन item store हो रहा है नमबर वन उसके बाद number two store हो रहा है और फिर number three इस चीज को अगर स कि पहला आपने integer save करा दिया दूसरा string save करा दिया तीसरा character ऐसा नहीं होना चाहिए आपको तीनों जो element है सबके data type सेम होने चाहिए यह हमारी array की मानिता है कि array में ऐसा होना चाहिए ठिक यह बात हमारी array की हो गई जो बाकी जगहों से अलग है बाकी सब चीज हैं तो बात करत print कर दिया है अगर बात करें कि किस तरीके से array का हम type चेक कर सकते हैं यहाँ पर हम type के साथ उसका type प्रिंट करा सकते हैं बहुत आसान चीज है एक चीज और याद रखिए कि यहाँ पर अगर बात करें कि क्या चीजें pass की जा सकती हैं देखिए यहाँ पर लिखा है to create an nd array we can past list, tuple और any array like object मतलब यहाँ पर ऐसा नहीं आप list या tuple भी पास कर सकते हैं या कोई भी array जैसा object पास कर सकते हैं कोई इसके लिए मना ही नहीं है यहाँ पर देखिए यहाँ पर यह bracket आपका यह वाला लगा हुआ है इसके कारण जैसे array जब पास कराते हैं तो यह bracket लगता है यहाँ पर देखिए tuple पास करा दिया गया है तो tuple भी आप पास कर सकते हैं कोई ऐसी बंदिस नहीं है एक बार इसको run करकर देखते हैं किस तरीके से इसे run करना है तो यहाँ पर देखिए same code हमने लिख लिया है जो वहाँ पर पढ़ा था हमने अब इसको run करा कर देखते है कि बाकी आता क्या है यहाँ पर समझिए कि array में कौन से elements है तो one से लेके five तक element है और उसके बाद हमने array को print कराया फिर type को print कराया दो चीज़ प्रिंट होनी चाहिए पहले array आ जाना चाहिए उसके बाद उसका type आना चाहिए कोई समस्या नहीं होगी चलिए देखते हैं इसको run करा दिया हमने और यहां पर जब run कराया तो output देखे सबसे बहले one two three four आया that is array जो हमारा array यह लाइन लिखी गई है प्रिंट करो array को इसका यह output है उसके बाद जब हमने type प्रिंट कराया यहां पर देखे class numpy.nd array हमारा type भी प्रिंट होके आ गया है बहुत simple चीज है कुछ भ बाद हम समझ जाएंगे dimension in array क्या होता है अब देखे कोई अगर ऐसा array हम बना रहा है जिसमें एक ही element है उसे 0D array हम कहते हैं यहां पर देखे 0D array की बात हो रही है और इसमें एक ही element अगर होता है तो उसे हम क्या कहते हैं 0D array कहते हैं एक साथ हम सब को खतम करेंगे फिर सब का practical देखेंगे अब अगर कोई बात करना चाहे 1D array की तो 1D array क्या होता है देखे यहां पर discuss किया गया है an array that has 0D array and its element is called unidimensional और 1D array मतलब इसमें आपका 0D array हो और उसके जो elements हैं उसे 1D dimensional array कहते हैं कुल मिलाकर यहां पर देखिए जो समझने वाली चीज है बहुत आसान चीज देखिए यहां पर एक bracket खुला और यहां पर एक bracket बंद हुआ इसका मतलब यह क्या है यह 1D array है समझ गया है अगर यही 2 bracket खुला होता और 2 bracket बंद होता तो इसे आप 2D array कहते आगे अभी देखेंगे तो समझ जाएंगे इस तरीके से आप समझ लीजे वैसे आसान भासा में इसकी dimension एक ही है देखिए सिर्फ एक dimension में यह store हो जाएगा तो इसे आप क्या कहेंगे यहां पर देखिए एक dimension में यह store हुआ है तिसे 1D array कहते है ठीक 2D array देखते हैं क्या होता है तो 2D array की अगर बात की जाए तो यहां पर देखिए 2D array का example लिया गया है और यहां पर जो च कहते हैं यहां पर देखिए पहला यह हो गया और दूसरा यह हो गया और यह हमारा तूडी एरे हैसे लेंथ और भ्रिफ होता है उसको उसको चुआंसागई है समझे इस बात को और 3D array होगा तो गिससी स्चाशनेंगे समझें सीच को 3D एरे होगा तो उसमें तीन डायमेंसन सूंगी यहां पर देखिए समझे इस चीज को यह हमारा जो पहला ब्रेकेट खुला हुआ है यह हमारा एक 1D हो गया समझ रहा है जो यह पहला ब्रेकेट है यहां से लेके यहां तक हमारा 1D array हो गया, उसके बाद यह जो दूसरा bracket खुला हुआ है मैं यहाँ पर इसकी लाइन थोड़ी सी लंबी कर रहा हूँ फिर से मिटा के चली, यह हमारा पहला bracket दिख रहा है यह जो bracket यहाँ से खुला हुआ है और यहाँ पे खतम हुआ है और फिर यहाँ से खुला हुआ है और यहाँ पे खतम हुआ है यह हमारा 2D array है और इसी के अंदर यह जो तीसरा bracket खुला हुआ है यह देखिए हमारा 3D array है ठीक है, नीचे की तरफ जो सबसे बड़ी लाइन है वो 2D array है छोटी वाली लाइन 3D array है और यह जो सबसे बाहर वाली लाइन है यह हमारी 3D array है यह कौन सी है हमारी? 3D array हो गई उसके बाद यह जो नीचे वाला bracket हमने select किया है यह हमारा कौन सा हो गया? 2D array हो गया यह भी हमारा 2D array दरसा आ रहा है और फिर यह जो बीच वाला bracket है ये हमारा कौन सा है 3D एरे है इस figure को मन करें एक सेकंड रोग के समझ लीजिए कैसे हमने एरे के dimensions को decide किया है बहुत आसान तरीका मैंने ये धूंडा किस तरीके से आप समझ सकते हैं brackets के हिसाब से ठीक 3D मनलब जिसके 3D dimension हो 3D dimension में store हो उस type का array और निकालना तो मैंने समझाई दिया देखे एक बार फिड से चलिए समझ लेते हैं इस चीज़ को देखे यहां पर ये हमारा bracket सुरू हुआ और ये खतम हुआ ये हमारा कौन सा array हुआ फिर बात आती है 2D array की तो 2D array में अगर मैं select करके दिखाऊ देखे ये bracket यहां पर शुरू हुआ और यहां पर खतम हुआ इसे आप कह लीजिए एक dimension और ये जो छोटे छोटे bracket हैं ये और इसके अंदर ये ये हमारा क्या हो गया दूसरा dimension हो गया तो यहां पर total कितने dimension है 2 dimensions है ये हमारा है ये चीज़ समझ में आई इसके बाद अगर आगे की तरफ बढ़ें और बात करें कि सर्थ 3D array क्या होता है तो यहां पर मैंने समझाया किस तरीके स्थ 3D array है ये हमारा बाहर वाला bracket हो गया उसके बाद ये जो bracket है ये second D हो गया ये bracket हमारा second D हो गया और अंदर अंदर जो छोटे छोटे पार्ट्स बने हुए है ये हमारे 3D array हो गया बहुत आसान चीज़ है अगर आप इस चीज़ को समझ गया है तो आसानी से भी आप elements भी निकाल लेंगे समझ मैं ये चीज़ अगर समझ गया हूँ आगे की तरफ बढ़ते हैं पहले इसको एक कोई मैं run करके देख लेता हूँ 3D array ही हम चलिए run कराते हैं तो सेम चीज़ चल रहा है हम लोग run कराने और इसको run कराकर देखते हैं यहाँ पर देखे हमारा 3D array print हो जा रहा है और इस तरीके से कुछ आपका output यहाँ पर दिखता है एक चीज़ ध्यान दीज़ेगा अगर आप array print करा रहा है तो elements की बीच में आपका comma नहीं दिखता है यह बाकी चीज़ों में नहीं होगा अगर array print हो रहा है यहाँ पर comma नहीं दिखता है यह error में पूछा MCQ में मतलब पूछा जा सकता है इस चीज़ को थोड़ा ध्यान से देखेगा आगे की तरफ बढ़ रहा है इसके बाद हमारा अगला topic है कि अगर हमें dimensions को चेक करना होगा numbers के तो किस तरीके से चेक करेंगे तो उसके लिए NDIM use करते हैं spelling ध्यान से देखेगा अभी इस से मिलत चुलती और spelling आपको सामने पढ़ने माली है तो NDIM के द्वारा हम क्या चीच चेक कर सकते हैं हम array के dimension को चेक कर सकते हैं तो चलिए same program को copy paste करते हैं और रन करा कर देखते हैं चलिए तो यह हमारा program copy paste हो गया है पहले खुद से समझ लेते हैं यहाँ पर देखिए कितने आपको dimension दिख रहे हैं तो यहाँ पर आपका है zero dimension ठीक अब यहाँ पर देखिए एक bracket open हुआ है एक बंद हुआ है और इसके अंदर सारी चीज़े हैं तो यह आपका हो गया one dimension यहाँ पर देखिए एक purple color का bracket है बड़ा सा बाहर यह हमारा पहला dimension फिर नीले color का bracket जो हमारा है यह दूसरा dimension तो यह हमारा 2D array अब यहाँ पर color के साथ दिख रहा है तो समझ में भी आ रहा होगा यह purple वाला पहला बंदी हो गया नीला वाला तूडी हो गया अब नीला वाला यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ गया है और फिर पीला वाला आपका 3D array हो गया समझ में यह बात पीला वाला 3D array हो गया तो यह हमारा 3D dimension array है चलिए अब अपने program को run कराते हैं देखते हैं क्या बात सही है तो देखे 0 पहला दूसरा 1 फिर 2 फिर 3 सेम चीज हमारी run हो रही है इस तरीके से कुछ हम अपने dimensions को चेक कर सकते हैं चेक हैं आगे की तरफ बढ़ते हैं देखे आसान सारी चीजे हैं बस concept अगर छोटा सा पकड़ लिया है तो चलते चलेंगे उसी को पकड़के और सुरुवात की चीज छोड़ दी है तो फिर आप मुझे गलत कमेंट कर सकते हैं या सोच सकते हैं कि आपको समझ में ही नहीं आएगा कोई इसमें दिक्कत नहीं है बहुत से बच्चे सोचते हैं मेरा मानना यह है कि अगर आप बेसिक आसानी से समझ गया है तो फिर कितनी भी कठें से चीज हो आप उसको खीच ले जाओगे और बेसिक में ही अगर आप बुद्धी लड़कडा गई है तो फिर कितनी भी आसान चीज हो कुछ न कुछ चीज रही जाएगी आगे की तरफ बढ़ रहा है इसके बाद बात आती है कि किस तरीके से array के elements को access करना है अब यह बहुत आसान topic मैं मानता हूँ नमबर देने वाला topic मानता हूँ अब यहाँ पर array बन गया है और a, rr, 0 थ element को access किया जा रहा थी यहाँ पर मैं बना रहा हूँ यही same array ठीक है यहाँ पर 4 elements है तो मैं 4 boxes बना लेता हूँ पहले वाले में 1, दूसरे वाले में 2 फिर 3 और फिर 4 अब indexing की बात करें तो पहला वाला जो होता है इसका index 0 होता है दूसरे का 1, फिर 2, फिर 3 कौन सा होगा ये वाला element print होना चाहिए तो अगर हम इसको print कराएं तो हमारा output के आना चाहिए 1 आना चाहिए चली इसको print करा कर देखते हैं चली अब हम इसको print करा रहा है हमारे हिसाब से 1 output आना चाहिए साहिड सी बात है 1 ही आएगा अगर मैं यहाँ पर 3 लिख दूँ तो क्या आएगा output 3 अगर लिख देंगे तो चलिए calculate करते हैं यह हमारा 0th element फिर 1 फिर 2 और यह 3rd element यहाँ पर है 3rd नहीं 3rd index वाला element तो इसका index 3 है तो हमारा output अब क्या आना चाहिए 4 आना चाहिए, run करा रहा है और यहाँ पर देखे output हमारा 4 आ गया यह चीज निकालना आ गया 0 से सुरू करिएगा calculation तो आपका सवाल कभी गलत नहीं होगा इसके बाद आगे की तरफ देखते हैं तो यहाँ पर देखे एक और example वही चीज समझाए गई है कि first अगर print करा रहा है तो यहाँ पर कौन सा होगा 0, 1, 2, 3 तो A, double, R, 1 position पर क्या है? 2 है, तो यहाँ पर output 2 आना चाहिए अगर यहाँ पर 2 प्लस 3 कर रहा है तो output क्या आना चाहिए? तो 2 तो यह हो गया, 3 यह हो गया इन दोनों को आपस में जोड़ देंगे तो वो हमारा जोड़ जाएगा सिंपल सी चीज है, समझ में भी आ गई होगी आगे की तरफ बढ़ रहा है इसके बाद बात करते हैं 2D array को कैसे access करते हैं यह बहुत आसान चीज है, बहुत आसानी से समझेंगे भी हम पहले इस code को copy paste कर ले रहा है और वहाँ पर मैं समझाँगा क्योंकि color side हो जाते हैं चलिए ठीक है, सुरुआत करते हैं और ध्यान से इसको समझीगा यहाँ पर 01 print कराना है ARR का अब यहाँ पर समझी इस चीज को पहले 0 क्या है यहाँ पर जो नीला bracket एक दिख रहा है फिर नीला bracket open हुआ है, फिर बंद हुआ है तो जो पहला नीला bracket खुला बंद हुआ है इसका index क्या है 0 और दूसरे वाले का 1 है तो यह जो पहला 0 कह रहा है इसके कारण हम इस bracket में पहुंच गया है अगर यहाँ पर 1 लिखा होता तो हम दूसरे वाले bracket में पहुंचते है ठीक, तो इस 0 के कारण हम इस bracket की बात कर रहे है यह confirm हो गया अब 1 का क्या मतलब है 1 का मतलब है इसमें का 1 अब जैसे कि मैंने आपको समझाया यहाँ पर 0 से calculation सुरू होती है तो पहला वाला 0 हो गया दूसरा वाला 1 हो गया तो 0 1 का मतलब यहाँ पर 2 जो है वो print होना चाहिए चलिए इसको print करके देख रहा है हम लोग यहाँ पर देखे print हुआ और 2 output आ गया और यही चीज मैं समझाने के लिए यहाँ पर change करता हूँ और 1 1 कर देता हूँ अब यहाँ पर क्या होगा यह तो नीला वाला box हमारा 0 था यह 1 था अब 1 के अंदर का 1 index का element तो 1 तो यह हो गया इसके अंदर first position पे क्या है 1 number पे क्या है 7 है तो यहाँ पर हमारा 7 print हो जाएगा यहाँ पर देखे 7 print हो चुका है आसान सी चीज है की नहीं समझ में आ गया हो गया यह चीज मेरे ख्याल से न इस तरीके से कुछ निकाल सकते है 3D में भी सेम चीज होगी चलिए करके देख लेते हैं अभी तो यह तो 2D वाला था यहाँ पर किस तरीके से प्रिंट होगा रिपीट करके देख लीजेगा नहीं समझे हो तो इसके बाद बात करते हैं 3D एरे की 3D elements में array access करने की अब इसको चलिए फिर copy करके paste करते हैं और वहीं पर समझते हैं कैसे इसको किया जाएगा चलिए ध्यान से इस चीच को समझेगा और एकदम आराम से मैं समझा ले जाओंगा आपको अब इस चीच को हमको print कराना यहाँ पर मैं थोड़ा सा space दे दे रहा हूँ ताकि मैं कुछ किच-पिच करूँ तो वो समझ में आए ठीक है इसको थोड़ा सा समझाने के लिए ऐसे रख रहा हूँ है अब चलिए बनाते हैं इस चीच को तो यह जो हमारा पहला bracket है यह हमारा हो गया 0 और दूसरा bracket जो हमारा है यह हो गया हमारा 1 अब यहाँ पर बात की जा रही है 0 की तो 0 मतलब हमें इसी range में रहना है इस से हमें कोई मतलब नहीं है अब पहले की बात की जा रही है तो यहाँ पर दो प्रीले bracket आपको दिख रहा होंगे पहला वाला 0 पे है और दूसरा वाला 1 पोजीशन पे है ठीक तो किस वाले प्रीले bracket की बात हो रही है चलिए अब यहाँ पर भी इस bracket के अंदर कौन सा element है दो index वाला element तो इसका index क्या है? 0 है इसका index क्या है? 1 है और इसका index क्या है? 2 है तो यहाँ पर अगर हम इसको run कर आएं तो हमारा 6 आना चाहिए और run कर आकर देख रहे हैं तो यहाँ पर 6 हमारा output भी है बहुत आसान चीज़ है समझ गए होंगे सबसे पहले बाहर वाला bracket देखा कि यह हमारा 0 है, यह 1 है उसके बाद यह 0 आया, यह 1 आया और इसके अंदर second position पर यह है कुछ इस तरीके से हम इस चीज़ को run करा सकते हैं अगर समझे होंगे ध्यान से तो मेरी कोसिस रही है कि आपको समझा ले जाओं तो यह कुछ चीज़े थी जो हमारा प्रयास था आपको अच्छे से समझाएं, notes description में मिली जाती है, वहाँ से download कर लीजेगा lecture पसंद आया हो तो like कर दीजेगा चैनल को subscribe कर दीजेगा और अगर यह हमारी कोसिस समझ में आपको आती हो, क्योंकि हम कोई भी paid तरीकी की चीज़ नहीं अपना रहे हैं तो इस चैनल को चलाने के लिए कुछ आपके सहयोग की ज़रुत रहती है, तो अगर आप हमें सहयोग कर पाएं, तो यह हमारी details है qr code हैं, हमें सहयोग कर सकते हैं मिलते हैं अगले lecture में, धन्यवाद